नमस्ते, welcome to Sangita fashion. आज हम जो ये साड़ी देख रहे हैं, इस साड़ी की हम blouse design और इसके बाद स्लीव्स डिज़ाइन बनाएँगे। ये इसका ब्लाउज़ पीस है, कलर कॉम्बिनेशन के लिए ये नहीं है, सिर्फ एक ही कलर के साथ ये ब्लाउज़ और साड़ी आई हुई है, इसलिए हम एक ही कलर के साथ आज blouse design बनाएँगे। कुछ अलग और बहुत ही खूबसूरत blouse design बनाएँगे। तो वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहिए और देखिए मैंने ये blouse design किस तरह से बनाई हुई है। अब हम ये जो साड़ी है, अगर आपको इस साड़ी की पूरी ओपन करती हुई देखनी है या फिर इसकी प्राइस देखना है तो मेरे अनबॉक्सिंग चैनल पे है, आप ज़रूर देख लेना। अब हम ये सा, साड़ी का blouse design बनाते हैं।
अब हमने ये blouse design के लिए मेजरमेंट लिया हुआ है। साढ़े चौदह इंच की इसकी हाइट है, छः इंच का आर्म होल है और शोल्डर यहाँ पे छः इंच है। हमने शोल्डर पट्टी के लिए तीन इंच और नीचे की गले पट्टी के लिए साढ़े चार इंच का मार्जिन के साथ रखा हुआ है। यहाँ से ढाई इंच गला बनाने के लिए मेजरमेंट लिया हुआ है। यहाँ से इन दोनों को मिला लेना है और इस तरह से मटके गले का आकार निकाल लेना है। ये गले का आकार आप छोटा बड़ा में थोड़ा सा ले सकते हैं, जैसा आपका मेजरमेंट हो उस हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमने ये अस्तर का कपड़ा नीचे और उसके ऊपर जो फैब्रिक का ब्लाउज़ का फैब्रिक है वो रखकर और उसके ऊपर ये टिप लगा लेनी है। टिप को लगाते वक्त थोड़ा सा सफाई से ये टिप लगा लेनी है। हम इसके लिए पेपर पट्टी का इस्तेमाल नहीं किया है, इस वजह से आप अगर आपको पेपर पट्टी का इस्तेमाल करना है तो ठीक है, नहीं तो इस तरह से अगर आपको गले का आकार बना लेना है तो सफाई के साथ आप गले का आकार बना लेना और इसको इसके ऊपर अंदर से उंगली के साथ आप अंदर का फैब्रिक निकाल कर गले का आकार बना लेना है। इस तरह से हर जगह सफाई के साथ प्रेस करके आपको गले का आकार निकाल लेना है। और अब हम ये बाहर की टिप लगा लेंगे और नीचे के साइड भी मैं अंदर से टिप लगा कर ही बना देती हूँ तो ये पूरा ब्लाउज़ सफाई के साथ दिख जाता है। फिर बाहर की साइड भी टिप लगा लेनी है ताकि फैब्रिक डिज़ाइन के लिए सफाई से आ जाए। अब यहाँ से शोल्डर के बीचों बीच टक्स लगा लेना है।
दोनों साइड के टक्स होने के बाद हम डिज़ाइन बनाने को स्टार्ट करते हैं। यहाँ से मैंने डिज़ाइन बनाने के लिए दो बाय दो का चौकोर कपड़ा लिया हुआ है और कुछ इस तरह से ये डिज़ाइन बना रही हूँ। इसी डिज़ाइन आप जितने आपके गले के आकार के लिए डिज़ाइन चाहिए, आप उतने ले सकते हैं, उतने बना सकते हैं। मैंने ये कुछ बना कर रखे हुए हैं। वीडियो लंबी हो जाती है, इसीलिए मैंने कुछ ही डिज़ाइंस बनाकर दिखा दी है। अब हम ये डिज़ाइन को पूरे ब्लाउज़ में अटैच कर लेंगे। अब देखिए, यहाँ से हम स्टार्ट कर लेते हैं और कुछ इस तरह से धीरे धीरे ये ये डिज़ाइंस नज़दीक एक इस तरह से लगा लेनी है। गले के नज़दीक से थोड़ा सा हाँ लेस वर्क के लिए जगह छोड़कर आप ये डिज़ाइन लगा सकते हैं। धीरे धीरे से ऐसे सभी डिज़ाइंस डिज़ाइन के बीच में बिना अंतर रखे हुए आप ये डिज़ाइंस बना सकते हैं। एक ही कलर के ये जो ब्लाउज़ और ये जो साड़ी है, ये एक ही कलर कॉम्बिनेशन के साथ आई हुई थी, इसीलिए मुझे ये एक ही कलर के साथ ये डिज़ाइन बनाने पड़े। अगर आपको साड़ी अलग कलर की है आपके पास तो आप इसको अलग कलर से बना सकते हैं। ये मैंने दो इंच का फैब्रिक लिया हुआ है और दो इंच के साथ मैं ये पट्टी बना रही हूँ। इसको पट्टी बनाने के बाद इसको सुई धागे की मदद से इसको पलटा सकते हैं। इसको कुछ इस तरह से पलट ले, पलट लेना है। नीचे के साइड से धीरे धीरे करके उसको अंदर डालकर ये निकाल लेना है। देखिए इसके ऊपर ये जो हमने डिज़ाइन बनाई थी इसके ऊपर और ये पट्टी सेट कर लेनी है। आप धीरे धीरे से इसको सेट कर लेना पूरे गले के आकार में। आपको पहले बाहर से ये ये पट्टी लगा लेनी है ताकि अंदर के गले में सल ना आ जाए। सल आने की वजह से आपका डिज़ाइंस अच्छा नहीं दिखेगा। उसके बाद उसके ऊपर डबल टिप लगा लेनी है।
इस तरह से डबल टिप लगा लेने के बाद अब हम उसके अंदर का डिज़ाइन बनाएंगे। ये डिज़ाइन बनाने के उसको पलटी कर देना है। पलटी करने के बाद डिज़ाइन सफाई से दिख जाए इसके लिए ये इसके ऊपर टिप लगा लेनी है। फिर बीचों बीच इस तरह से निशान बनाकर सुई धागे की मदद से उसको जो बो बनाते हैं ब्लाउज़ या फिर फ्रॉक के लिए या फिर डिज़ाइन के लिए उस तरह का बो। इसके बाद इसके लिए फ्लावर बो के लिए फ्लावर डिज़ाइन बनाएंगे। फ्लावर डिज़ाइन बनाने के लिए वही जो हमने पहले गले के लिए डिज़ाइंस बनाई थी उसी डिज़ाइंस के दो बाय दो का चौकोर आकार लेकर उसके त्रिकोण इस तरह से बना लेना है और और सुई की मदद से इसके फ्लावर की डिज़ाइन, इसके ऊपर फ्लावर की डिज़ाइन बनाएंगे कुछ इस तरह से। फ्लावर की डिज़ाइंस बना लेनी है। इसको सुई से दो तीन बार पैक कर लेना है। फिर एक बड़े मनी की सहायता से इसके ऊपर का भाग ढक लेना है और यहाँ पे अटैच कर देना है। देखिए कुछ इस तरह से उसको अटैच करके फिर सुई को निकाल लेना है और डिज़ाइन के ऊपर कुछ इस तरह से इसको बिठा लेना है। पहले पिन की मदद से आप डिज़ाइन को सफाई के साथ आप ब्लाउज़ के ऊपर और अच्छी तरह से बिठाना, फिर उसके बाद उसके ऊपर टिप लगा लेना। अब ये देखिए कुछ इस तरह से ये डिज़ाइन रेडी हुआ। अब हम इसके ऊपर ये लेस लगाएंगे। लेस आप जो चाहे उस प्रकार की लेस ले सकते हैं। ये इस पे मुझे गोल्डन लेस अच्छी लगी, इसके लिए मैंने गोल्डन लेस लगा ली है। अगर आपको गोल्डन या फिर कई प्रकार की अभी डिज़ाइंस की लेस आ रही है, आप उसी प्रकार के साथ लगा सकते हैं।
अब देखिए इस तरह से ये पूरा ब्लाउज़ कंप्लीट। देखिए इस तरह से ये डिज़ाइंस बनी हुई है। अगर आपको ऐसी design देखने हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। Thanks for watching.